Hello everyone, welcome to CUBE EDUCATION। और आज की वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं जो CBSE ने अभी आपके सैंपल पेपर अपलोड करे थे टेंथ और 12th class के, तो उसमें जो उन्होंने पेपर अपलोड करे थे तो उसमें आपके जो क्वेश्चन जो आने वाले थे, जो एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे बेटा वो 40 मार्क्स का होगा। मैक्सिमम आपका 40 मार्क्स का पेपर होगा, मतलब आपका जो फर्स्ट टर्म है बेटा वो होगा आपका 40 मार्क्स का, ठीक है। बट ये है कि कुछ कुछ जो आपके सब्जेक्ट हैं उनमें सभी क्वेश्चन 1 मार्क्स के नहीं है, मतलब किसी सब्जेक्ट में वो क्वेश्चन 1 मार्क्स के हैं और किसी किसी सब्जेक्ट में वो 1 मार्क्स के नहीं है, वो उससे कम के हैं। तो मतलब इक्वल में डिवाइड कर दिया। अगर एक क्वेश्चन 0.8 मार्क्स का तो सारे क्वेश्चन 0.8 मार्क्स के होंगे। तो वो कौन कौन से सब्जेक्ट हैं जिसमें क्वेश्चन जो हर क्वेश्चन है वो एक नंबर का है और किस सब्जेक्ट में आपके क्वेश्चन उससे कम के हैं, तो उससे ज़्यादा के नहीं है, 1 मार्क्स से कोई ज़्यादा नहीं है आपको, क्योंकि मिनिमम क्वेश्चन आपको 40 ही करने हैं तो 40 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, तो उसमें आपको 1 मार्क्स के भी हो सकते हैं, उससे कम हो सकते हैं। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोटिस भी थी, मैंने अभी प्रीवियस जो वीडियो अपलोड करी थी वो मैंने आपकी 12th class के मार्किंग स्कीम के बारे में बताई थी मैंने, और आपको बताया था कि कितने क्वेश्चन आने वाले हैं और हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा। तो मैथ में 1 मार्क्स का था। तो देखो अगर आपको ये डिटेल आपको लेनी है तो आप क्या करोगे, आप सबसे पहले क्या करोगे, गूगल पे जाओगे, वहां लिखोगे सीबीएसई एकेडमिक। अगर आप सीबीएसई करके इसके साथ में लिख दोगे एकेडमिक, ठीक है, तो गूगल पे डालोगे तो ये वाली एक जो सबसे पहले लिंक आएगी बेटा, सीबीएसई एकेडमिक के डालोगे सबसे पहले ये लिंक पे क्लिक करोगे तो ये वाली साइट खुलेगी। और इस साइड में बेटा देखो सबसे पहले ये लिखा हुआ है एकेडमिक वाला पार्ट, इसमें 3 पार्ट है, ठीक है। इसमें एकेडमिक वाले में आपकी सारी जो आपकी करिकुलम होता है, जो सिलेबस होता है, जो भी कुछ सैंपल पेपर होते हैं वो इसी इसी में डाले जाते हैं, ठीक है, इसी लिंक में आपको मिलेंगे। तो देखो जब इस पर क्लिक करोगे तो बेटा देखो ये एक है sample question paper for 10th class and 12th class. तो यहाँ जाके आप क्लिक करोगे ना, इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको टेंथ और ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट के सैंपल पर मिल जाएंगे फर्स्ट टर्म के, जो फर्स्ट टर्म में होने वाला है आपका 40 मार्क्स का वो मिल जाएगा। और इसके साइड में देखो एक साइड में है important points for sample question paper. तो बेटा इस पॉइंट इस पे लिंक पे क्लिक करोगे तो जो सैंपल पेपर के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो आपको मिल जाएंगे। तो मैं इस वीडियो में बेटा आपको डिस्कस करने वाला हूं इस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर कि सैंपल क्वेश्चन पेपर में कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं, कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा। तो मैं अभी इस वीडियो में ये डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो अगर आप देखोगे बेटा आगे ये ये वो नोटिस है, ठीक है। अगर आप उस नोटिस पे क्लिक करोगे, उस लिंक पे क्लिक करोगे तो बेटा ये नोटिस निकल के आएगा आपका, ये नोटिस है, ठीक है। तो इस नोटिस में आपको क्या बोला गया है कि the following points are to be noted while studying referring to the sample paper of the class 10th and 12th first, ठीक है, जो आपके टर्म जो फर्स्ट है उसके लिए एकेडमिक सेशन 2021-2022, ठीक है। तो ये 2021-22 के लिए आपके जो सैंपल पेपर हैं उसके रिगार्डिंग इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डाल रखे हैं। तो उसने क्या बोल रखा है कि ये क्या है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पेपर है, given in the sample paper are not of 1 marks each for all the paper. मतलब उसने यहाँ पे ये बात बोल रहा है कि जो आपका पेपर है, जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है, जरूरी नहीं है कि जितने भी मैं आपको जितने भी इन्होंने सैंपल पेपर अपलोड करें सारे 1 मार्क्स के होंगे। पहली चीज तो इन्होंने बोला कि सारे क्वेश्चन 1 मार्क्स के नहीं है। तो इसने, इसने यहाँ पे नीचे क्या बताया, अगले पॉइंट में क्या लिखा है कि जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है Mathematics का and all language except English, English को छोड़कर जितने भी लैंग्वेज है, जितने भी लैंग्वेज जैसे हिंदी हो गया, उर्दू हो गया, ठीक है, वो और एक maths, each question carries 1 mark. मतलब आपका जो मैथ का पेपर है उसके सभी क्वेश्चन 1 मार्क्स के हैं, मतलब 40 क्वेश्चन करने होंगे, 40 क्वेश्चन 1 मार्क्स का होगा, तो इसमें 40 क्वेश्चन करने होंगे। अब हिंदी है बेटा, हिंदी भी ऐसे ही होगा, हिंदी में भी कितने भी क्वेश्चन दिए होंगे आपको उसमें 40 क्वेश्चन करने होंगे और 40 क्वेश्चन कितने होगा, एक क्वेश्चन 1 मार्क्स का होगा। तो ये कह रहा है मैथ्स और हिंदी और जो भी अदर लैंग्वेज है इंग्लिश को छोड़कर सभी क्वेश्चन 1 मार्क्स के हैं। तो मतलब एक तो चीज क्लियर होगी कि जो मैथ है इसमें 1 मार्क्स के क्वेश्चन आने आएँगे, मतलब हर क्वेश्चन 1 नंबर का होगा और उसमें 40 ही क्वेश्चन, क्योंकि 40 क्वेश्चन करोगे तभी तो आपको 40 नंबर मिलेंगे। और हिंदी में भी बेटा आपको जितने भी क्वेश्चन दिए होंगे उसमें से आपको 40 ही करने होंगे, तो 40 मार्क्स का क्वेश्चन हो जाएगा, तो एक क्वेश्चन 1 नंबर का हो जाएगा। फिर लिखा है फोर अदर सब्जेक्ट, मतलब जैसे कि मैथ्स छोड़ दो और लैंग्वेज छोड़ दो और एक, ठीक है, each question carry equal marks, ठीक है, वो कह रहा है कि हर क्वेश्चन इक्वल मार्क्स का होगा, जैसे कि ये 40 क्वेश्चन है तो हर क्वेश्चन एक एक मार्क्स का है। अब उसने बोला है कि इसके अलावा सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे, ठीक है। Total marks given in the 45, अगर टोटल मार्क्स 40 का है, 35 का है, 25 का है और ये 15 का है, ये अगर ये टोटल मार्क्स ये होते हैं आपके। Weightage, weightage of the marks per question will be as per the follow, इन्होंने ये टेबल दे रखी है। देखो अगर आपके पेपर में भाई आपका पेपर अगर 40 मार्क्स का है, सपोज करो उन्होंने एक एग्जांपल दिया, एक 40 मार्क्स का पेपर है आपका और उसमें आपने 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, तो भाई 40 को 50 से डिवाइड करोगे 0.80, मतलब अगर आप 40 क्वेश्चन है बेटा, 40 आपके पेपर का टोटल मार्क्स है, आपने उसमें 50 क्वेश्चन कर दिए, मतलब आपको 50 क्वेश्चन ही करने हैं उसमें, तो बेटा आपको एक क्वेश्चन जो होगा वो 0.8 मार्क्स का होगा, तो एक क्वेश्चन को आपको 0.8 मार्क्स मिलेंगे। तो भाई अगर दो क्वेश्चन करेंगे तो आपको 1.6 मार्क्स मिलेंगे, इस तरह से आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं और आपको टोटल मार्क्स कितना है। अगर 40 क्वेश्चन है, 40 मार्क्स का पेपर है और 50 क्वेश्चन करने हैं आपको, तो आपको 0.8, एक क्वेश्चन होगा 0.8 मार्क्स का। अगर आपका 35 मार्क्स का पेपर है सपोज करो और आपको अभी भी 50 क्वेश्चन करने हैं, तो भाई 35 को अगर आप डिवाइड करोगे बेटा 50 से, तो ये आपको देगा 0.70, मतलब एक क्वेश्चन हो गया 0.7 मार्क्स का, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने ये टेबल बना रखी है। अब बच्चों देखो क्या होगा, अगर ये पॉइंट में मार्क्स मिलेंगे आपको, भाई अगर 1 मार्क्स का है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मगर अगर आपको पॉइंट में मार्क्स मिलेंगे तो क्या दिक्कत होगी? अगर पॉइंट में मार्क्स मिलेंगे तो दिक्कत ये होगी कि आपको जो मार्क्स मिलने वाले, जैसे कि आप जो सपोज करो किसी बच्चे के दो ही क्वेश्चन सही हैं, तो बेटा उसका मार्क्स कितने आएँगे, उसके आएँगे 40 में से 1.6। अब इसे कैसे करें राउंड ऑफ, तो इन्होंने एक बहुत सिंपल सा रूल बना दिया। इन्होंने बोला अगर पॉइंट के बाद आपका एक भी एक्स्ट्रा है ना तो उसे राउंड ऑफ करके 2 कर दो, मतलब उस बच्चे के 2 मार्क्स आएँगे।
जैसे इन्होंने यहाँ लिखा हुआ है कि अगर किसी बच्चे के 16.1 मार्क्स हैं, सपोज करो किसी बच्चे के, तो वो कह रहा है हम राउंड ऑफ करके उसे 17 कर देंगे। वैसे राउंड ऑफ का रूल क्या होता है? राउंड ऑफ रूल होता है कि अगर वो पॉइंट फाइव से ज्यादा, जैसे 6 है, तब हम इसे 17 करते थे, बट इन्होंने बोला नहीं, अगर आपके पॉइंट वन भी होंगे ना तो हम उसे क्या कर देंगे, उसको हम 17 कर देंगे। तो बेटा ये इन्होंने, ये खुद इन्होंने अपना एग्जाम्पल दिया है। अब मैंने देखो, मैंने सारे पेपर देखे, मैंने कॉमर्स के बच्चों के सारे पेपर देखे और उसमें देखे मैंने कितने क्वेश्चन है। तो मैं आपको अभी सारे जो पेपर है, जैसे कि बिजनेस का, इंग्लिश का, हिंदी का, उसमें कितने क्वेश्चन आएंगे और आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं और एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा, मैं वो बता देता हूँ, ठीक है। जैसे देखो अगला पेपर बेटा, देखो सबसे पहला पेपर है आपका, ये देखो आपका हिंदी का पेपर। अगर किसी बच्चे ने हिंदी ले रखी है, अगर आर्ट्स का बच्चा है या मैथ कॉमर्स का बच्चा जिन्होंने मैथ नहीं लिया है उसके लिए, तो देखो अगर वो क्वेश्चन करेगा तो उसमें देखो क्या लिखा हुआ है, इसमें एक सेक्शन ए है, एक सेक्शन बी है और एक सी है, मतलब ये क ख ग करके दिया हुआ है, जैसे हम ए बी सी बोलते हैं तो क ख ग ग करके है। तो उसने बोला इसमें बीस क्वेश्चन है बेटा, कितने क्वेश्चन है, बीस क्वेश्चन। अच्छा यहाँ देख लो टोटल मार्क्स कितने बेटा, फोर्टी। आपका पेपर फोर्टी ही मार्क्स का आएगा, ये याद रखना, फोर्टी मार्क्स का पेपर होगा। तो उसने बोला सेक्शन ए में बीस क्वेश्चन है, आपको कितने करने हैं बेटा, कुल दस करने हैं। इसमें दस करने हैं मतलब आपको बीस में से कितने करने हैं, दस करने हैं। अभी और मैंने अभी आपको बताया था कि हिंदी में चालीस ही करने होंगे, हिंदी में कितने करने होंगे, चालीस। क्वेश्चन कितने भी देगा आपको करने चालीस ही हैं। अब इसमें देखो बेटा खंड खा में कितने हैं, चार परसेंट है, इसमें इक्कीस परसेंट है, मतलब इसमें उसके अंदर इक्कीस ऑप्शन होंगे और इक्कीस के कितने, सोलह करने हैं। तो इक्कीस क्वेश्चन के बेटा आपको कितने करने हैं, इक्कीस के आपके सोलह क्वेश्चन करने हैं। लास्ट भाई कुल तीन क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन है, उसमें चौदह क्वेश्चन है और सारे के सारे करने हैं। तो बेटा इसमें चौदह क्वेश्चन है और चौदह के चौदह करने हैं। तो बेटा कितने हो गए, ये देखो ये छह चार दस और ये चालीस, तो इसमें हो गए चालीस क्वेश्चन आपको करने हैं, चालीस ही करने हैं। बट क्वेश्चन कितने दिए बेटा, टोटल दिए फिफ्टी सिक्स। तो आपको 56 में से खाली 40 क्वेश्चन करने हैं। तो भाई 40 क्वेश्चन है, 40 नंबर का पेपर है, तो एक नंबर का एक क्वेश्चन हुआ। तो मतलब हिंदी का जो पेपर होगा बेटा उसका सारे क्वेश्चन वन मार्क्स के हैं। हिंदी के जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सारे कितने मार्क्स के होंगे, वन मार्क्स के होंगे। ये क्लियर होगा बेटा। आगे देखो बेटा, ये है बेटा आपका मैथ्स का। मैथ्स के बारे में मैंने ये वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो में जाकर देख सकते हैं। तो इसमें देखो क्या दिया हुआ है, इसमें बीस, इसमें भी तीन सेक्शन है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। अगर आप देखोगे बेटा इसमें 20 क्वेश्चन है और इसमें बोला है 20 में से 16 करने, मैंने ठीक है 20 में से 16 कर देंगे। फिर अगले सेक्शन में भी 20 में से 16 करने हैं, तो ये भी सेक्शन बी है और इसमें भी 20 में से 16 करने हैं। सेक्शन सी में बेटा 10 में से 8 करने हैं, 10 में से 8 करने हैं। तो आपने देखा बेटा 50 क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, 50 क्वेश्चन आएंगे, बट आपको अटेम्प्ट कितने करने हैं, 40 क्वेश्चन। अब 40 क्वेश्चन करने हैं तो फिर भाई 40 क्वेश्चन को 40 से डिवाइड करोगे तो 1 मार्क्स का। तो मैंने आपको शुरू में बता दिया कि मैथ्स का और जो भी लैंग्वेज है इंग्लिश छोड़कर, मैथ्स का और इंग्लिश का छोड़कर, मतलब मैथ्स का और जितने भी लैंग्वेज है उनको छोड़कर सारे अदर जो हैं वो कम मार्क्स के हो सकते हैं, बट मैथ के और जो भी लैंग्वेज है वो सारे वन मार्क्स के ही क्वेश्चन होंगे। आप कितने भी क्वेश्चन दे दे आपको, अब इसने पचास दिए थे, आपको चालीस ही करने थे, तो चालीस क्वेश्चन और चालीस नंबर के हो गए, तो आपको एक क्वेश्चन एक मार्क्स का। तो मैथ का सभी क्वेश्चन बेटा एक मार्क्स के होंगे, हिंदी के सभी क्वेश्चन एक मार्क्स के होंगे, मतलब वन मार्क्स के। आपको चालीस ही अटेम्प्ट करने हैं, ज्यादा अटेम्प्ट करोगे कोई फायदा नहीं है। अगर आप उसमें फिफ्टी वन या आपने forty two forty three question करके आए तो सोचोगे मुझे फोर्टी थ्री आ जाएंगे, नहीं, टीचर शुरू के चालीस नंबर के देख लेगा कि भाई बच्चे ने चालीस क्वेश्चन कर रखे हैं, इसके नंबर टिक कर देगा और खत्म। उससे ज्यादा होंगे तो वो चेक नहीं करेगा, क्योंकि पेपर चालीस का है तो वो चालीस नंबर तो देगा नहीं आपको, ठीक है। अब इसके बाद देखो बेटा, अगर इसका पेपर देखें, अगला पेपर देखें, अगला बेटा ये है आपका इंग्लिश का। देखो मैंने कहा था ना इंग्लिश के पेपर में वो क्या करेगा, ज्यादा क्वेश्चन देगा। अब देखो इंग्लिश के क्वेश्चन में इसने बोला है भाई सेक्शन ए रीडिंग है, फिर राइटिंग है और फिर लिटरेचर है। तो इसमें देखो कितने क्वेश्चन दिए हैं, इसने बोला है सेक्शन ए में अठारह क्वेश्चन है बेटा, अठारह क्वेश्चन है, चौदह करने, अठारह क्वेश्चन है, चौदह, देखो ये लिखा हुआ है चौदह क्वेश्चन करने। फिर इसमें बेटा बारह क्वेश्चन है, इसमें दस करने, बारह क्वेश्चन है, दस करने, बारह क्वेश्चन है बेटा आपको दस करने हैं, ठीक है। और लास्ट में बेटा तीस क्वेश्चन है, छब्बीस करने हैं, तीस क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन है आपको छब्बीस करने हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो कितने हो गए, आठ दो दस, ये हो गए दस, और ये तीन दो पांच और एक छह, बेटा ये साठ क्वेश्चन हो गए। और आपको अटेम्प्ट कितने करने हैं, अगर यहाँ देखोगे छह चार दस है और आपको देख रहे चार, ये पांच पचास, पचास क्वेश्चन करने हैं, साठ क्वेश्चन आएंगे, पचास करने। अब बच्चों यहाँ दिक्कत होगी बेटा, पेपर तो चालीस नंबर का है, तो बेटा पेपर चालीस नंबर का है, उसे आप पांच से डिवाइड करोगे, मतलब फिफ्टी से डिवाइड करोगे, जितने क्वेश्चन से डिवाइड करो पता चलेगा एक क्वेश्चन कितने नंबर का है। तो ये आ गया बेटा जीरो पॉइंट एट मार्क्स का, मतलब इंग्लिश के आपको पचास क्वेश्चन तो करने हैं, और पचास क्वेश्चन करोगे तो बेटा एक क्वेश्चन बेटा पड़ेगा आपको पॉइंट एट मार्क्स का। अगर आपने दो कर दिए तो तीन कर दिए, उसे उसे मल्टी, जैसे आप दस क्वेश्चन करके आ गए बेटा, दस क्वेश्चन करके आ गए तो उसे पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करना, वन से मल्टीप्लाई नहीं करोगे पॉइंट एट से, तो बेटा आपके नंबर आएंगे आठ। कितने में से बेटा, चालीस में से। कितने में से, चालीस में से। तो मेरी बात क्लियर होगी बेटा, जो ये नोटिस था इस नोटिस में यही बात बोली गई है कि सभी क्वेश्चन जितने भी हमने सैंपल क्वेश्चन पेपर दिए हैं सभी क्वेश्चन वन मार्क्स के नहीं है, कुछ सब्जेक्ट के हर क्वेश्चन एक नंबर का है, जैसे मैथ और हिंदी, और कुछ सब्जेक्ट हैं जिनके मार्क्स 0.8, जैसे इसका हो गया आपका इंग्लिश का, और इंग्लिश के अलावा और भी है, जैसे इकोनॉमिक्स है। अब देख, आगे देखते हैं बेटा। तो मैंने बेटा इसमें टाइम लगेगा, तो इसमें अकाउंट्स का अकाउंट सेक्शन बहुत बड़ा है, इसमें बेटा 69 क्वेश्चन है, मैंने देखा इसमें बेटा 69 क्वेश्चन है, 69 क्वेश्चन करने हैं इसमें, 69 क्वेश्चन इसमें आएंगे, ठीक है। करने वही होंगे 50, करने वही होंगे आपको 50, नहीं इसमें 56 करने, कितने करने बेटा 56 करने हैं। 69 में से मैंने देख लिया था पूरा सेक्शन, इसमें 56 क्वेश्चन करने हैं। तो बेटा जब 40 को अगर 56 से डिवाइड करोगे तो अप्रॉक्स कुछ आ रहा था 0.71, तो मतलब एक क्वेश्चन होगा 0.71 मार्क्स का। तो दो करोगे तीन करोगे उसे मल्टीप्लाई कर देना, आपको पता लग जाएगा आपके पेपर में क्या है। इसी तरह बेटा इकोनॉमिक्स का है, ये इकोनॉमिक्स देखो बेटा 20, इसमें 24 क्वेश्चन आएंगे, इसमें 24 आएंगे 20 करने हैं, 24 का आएंगे 20 करने हैं, इसमें 24 आएंगे आपको इसमें 20 करने हैं, ये आपका इकोनॉमिक्स का है। फिर 12 आएंगे बेटा 10 करने हैं, तो ये कितने हो गए 50 क्वेश्चन हो गए। आएंगे कितने 60 क्वेश्चन, एग्जाम में आएंगे 60 क्वेश्चन करने हैं 50 क्वेश्चन, तो बेटा 40 को वही 50 से डिवाइड करो वही 0.8, तो ये 0.8। तो मैथ में कितने, अकाउंट में कितने कहते हैं 0.71 और इसका 0.8, ठीक है। तो ये है आपका इकोनॉमिक्स का पेपर का हो गया। अब ये बेटा ये है बिजनेस का पेपर। अगर आपका बिजनेस का पेपर देखोगे वही सिंपल 24 में से 20 करने हैं, फिर 24 में से 20 करने हैं, फिर 12 में से 10 करने हैं। तो आप यहाँ देखोगे ये 50 बन रहे हैं और यहाँ बन रहे हैं बेटा आपके 60, तो 60 क्वेश्चन में से 50 कर रहे हैं, 60 क्वेश्चन में से 50 करने हैं, तो बेटा 40 को 50 से डिवाइड करें तो क्या आ रहा है 0.8 आ रहा है। तो मैंने एक टेबल बनाई है बेटा, मैंने क्या बनाई है, एक एक टेबल बनाई है, तो आप टेबल के थ्रू भी समझ सकते हो। देखो आप ये देखो टेबल देखो, इसमें लिखा है maximum marks obtain 40 for each subject for first term 2021-22। तो ये दो, जो आपका फर्स्ट टर्म का पेपर होगा 2021-22 का, इसमें आपका पेपर कितने मार्क्स का है, ऑब्टेन है 40 मार्क्स, मतलब आपको 40 ही मार्क्स मिलने वाले हैं। अब देखो मैंने हिंदी में बेटा 55, हिंदी में 55 क्वेश्चन है, करने फोर्टी हैं, मतलब टोटल क्वेश्चन मैंने उसमें देखे थे टोटल 55 क्वेश्चन थे, उसमें करने 40 ही हैं। तो बेटा 40 क्वेश्चन करोगे और 40 मार्क्स का पेपर है, ये देखो 40 मार्क्स का पेपर है, तो 40 से डिवाइड करोगे तो एक ही नंबर का, तो हिंदी का हर क्वेश्चन एक नंबर का। मैथ में बेटा 50 क्वेश्चन आएंगे, करने 40 होंगे, एक मार्क्स का एक क्वेश्चन हो जाएगा। इंग्लिश में 60 क्वेश्चन आएंगे, करने 50 हैं, तो आपको 0.8 का एक क्वेश्चन पड़ेगा। इकोनॉमिक्स के 60 क्वेश्चन है, आएंगे 50 क्वेश्चन, तो 0.8 का आपका एक क्वेश्चन पड़ेगा। बिजनेस स्टडी में 60 क्वेश्चन आएंगे, करने होंगे 50, वही 50 क्वेश्चन, तो एक क्वेश्चन पड़ेगा 0.80 का, मतलब एक क्वेश्चन वन जीरो पॉइंट एट जीरो का। अकाउंटेंसी में सबसे ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं 69, करने हैं 56, तो कितने पड़ेगा 0.71 का। तो खाली दो सब्जेक्ट है जिनके हर क्वेश्चन एक नंबर का है, और अदर सब्जेक्ट कितने हैं आपके 0.8, 0.7, वो डिपेंड है कि आपके क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट कर रहे हो आप। आपको एग्जाम में कितने क्वेश्चन दिए जा रहे हैं वो नहीं, आप कितने अटेम्प्ट कर रहे हो उसको 40 से डिवाइड कर लेना, मतलब 40 को उस क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन डिवाइड कर देना जितने तुम अटेम्प्ट कर रहे हो, तो वो आ जाएगा। तो बेटा एक छोटी सी नोटिस थी ये, मैंने, जब मैंने अपनी ये वीडियो अपलोड करी थी प्रीवियस वाली, तो कुछ बच्चों के डाउट थे कि सर ये इसके साथ में नोटिस आ रखा है, ये हमें समझ में नहीं आ रहा, आप बताइए इसमें है क्या। तो बेटा इसमें यही दे रखा था कि आपका जो एमसीक्यू क्वेश्चन, क्योंकि जो आपके क्वेश्चन आने वाले हैं 40 मार्क्स के, वो ऑब्जेक्टिव टाइप हैं। तो ऑब्जेक्टिव टाइप में हमारे मतलब क्या होता है कि भाई सारे क्वेश्चन एक ही नंबर के होंगे, नहीं, इन्होंने कुछ अलग कर रखा है। इसमें कुछ क्वेश्चन में 1 मार्क्स के हैं और कुछ क्वेश्चन में उसे कम मार्क्स के हैं। और राउंड ऑफ का सिस्टम समझ में आ गया होगा। अगर आपके एग्जाम में 17.3 बन रहे हैं तो आप मानना आपके 18 मार्क्स हैं। अगर आपके ये सही है, इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स, इसमें होगा, हिंदी इंग्लिश में तो आपके हिंदी और मैथ में तो सीधे क्वेश्चन आएंगे कि आपके 20 नंबर है, 23 नंबर है, जो भी होगा। English, economics, business studies, accountancy और जो बच्चे साइंस के हैं और जो बच्चे आर्ट्स के हैं वो अपने पेपर को अपलोड डाउनलोड करके देख लें उसमें क्या क्या है और कितने मार्क्स का क्वेश्चन, पता लग जाएगा कि एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। तो अगर राउंड ऑफ करेंगे तो बेटा वो ऐसे राउंड ऑफ कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो ये एक छोटी सी आपके लिए वीडियो थी, ये 12th class के बच्चों के लिए थी, और ये ऐसे ही 10th class के लिए भी मार्किंग स्कीम होगी, तो वो बच्चे भी देख सकते हैं इसको, ठीक है। और जिन जो भी 12th के बच्चे इन्होंने वीडियो देखी है और अपने दोस्तों के साथ आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और उनको भी बताएं कि आपको किस तरह से पेपर अटेम्प्ट करना है। ये नहीं कि कभी एग्जाम में बच्चे सोचे कि भाई 60 क्वेश्चन दिए हैं आप 40 करके आ गए, और एग्जाम में आप सोचे कि 40 के 40 सही है मेरे, आप सोच रहे हो मेरे 40 के 40 सही है, तो आपको सोचोगे मेरे एग्जाम में तो आ गए भाई 40 में से 40, बट वो घर आया, घर आके देखा भाई ये तो आ, मतलब मार्क्स मिले जब उसे तो पता लगा अरे ये तो कम हो गए, 8 से मल्टीप्लाई करा उसको तो ये तो 32 मर गए। अब वो कह रहा है सर मेरे 40 में से 32 कैसे आ गए, ठीक है, फिर आपको दिक्कत होगी। तो आप पहले से आपको आपके एग्जाम के पेपर के, क्योंकि उन्होंने इस बार बहुत सिलेबस चेंज करा है, पैटर्न भी चेंज कर दिया है, तो आपको पता होना चाहिए कि पेपर कैसा आएगा, हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। उसमें लिखा रहेगा कि ये क्वेश्चन इतने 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 क्वेश्चन है, उसमें ये लिखा कि कितने पॉइंट जीरो पॉइंट एट का है, ये कितने का, ये नहीं लिखा उस पर, खाली इसमें लिखा है कि इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, बस इतने में से इतने अटैम्प्ट करने हैं, इतने में से इतने अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो ये छोटी सी वीडियो थी बच्चों आपके लिए, तो आप इसे नोट कर लेना और अपने जो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब मिलते हैं आपकी अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम आपको जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है बच्चों। चलिए बाय एंड टेक केयर।